हमने की थी Exercise-1.1, जिसमें आपको himachal प्रदेश board के, अ, जो क्वेश्चन आते हैं वो सारे बताए हुए हैं जो आपके एग्जाम में हमेशा आते रहते हैं और लगातार वो हर पेपर में आते हैं। तो आज हम करेंगे Exercise-1.2 the fundamental theorem of arithmetic. Arithmetic जैसे कि आपकी मल्टीप्लिकेशन आ गई, अ, एडिशंस आ गई, सब्सट्रैक्शन आ गई, उस चीज़ को आज हम करेंगे। तो हम एक्सरसाइज को पहले स्टार्ट करेंगे। एक्सरसाइज का आपका होगा, अ, 1.2 का फर्स्ट क्वेश्चन, जिसमें आपसे पूछा गया है express each number as product of its prime factor. Prime factor आपने, अ, मतलब छोटी क्लासों से आप सिक्स्थ में आए हैं, जैसे कि सिक्स्थ में आपने किए हैं, सेवन्थ में आपने किए हैं, एट्थ में भी किए हैं, तो ये आपने किए हैं अपने छोटे क्लासेस में। तो इसको करने का पर्पज़ देखिए, ये है आपका क्वेश्चन नंबर 1। तो अब पहला आप लोगों का प्राइम, अ, फैक्टर है, जैसे कि आपने निकालना है 140 का। 140 का जिस तरीके से आप लोग एलसीएम को निकालते थे वैसे ही आपने इसको निकालना है। 140 को टू सेवन ज़ा फोर्टी, ज़ीरो, टू थर्टी फाइव ज़ा, ठीक है जी। और फिर आएगा आपका, ये जाएगा 5 से, फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव, सेवन सिर्फ सेवन से जाएगा, तो इसको लिखेंगे सेवन वन जा। तो इसका प्राइम फैक्टर क्या निकला, two multiply two multiply five multiply seven, ये आ गया आपका 2 का whole square multiply five into seven. आप कर सकते हैं आगे भी सॉल्व, 2 स्क्वायर मल्टीप्लाई 35। तो इस तरीके से आपने इसको पूरा नहीं करना है, यहाँ तक छोड़ देना है। इसके केवल आपको प्राइम फैक्टर निकालने हैं जो आपको शो करवाने। क्वेश्चन नंबर 1 का फर्स्ट पार्ट है ये। अब सेकंड पार्ट है, तो सेकंड पार्ट आपको मैं यहाँ पे करवा देता हूँ, ठीक है। जो नोट्स होंगे उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो ये है 156। अब 156 का भी आप खुद निकाल सकते हैं, मैं निकाल देता हूँ इसको। 156, 156, टू सेवन ज़ा फोर्टीन, वन गया, टू एट ज़ा सिक्सटीन, अब फिर से 2 से जाएगा, टू थ्री ज़ा सिक्स, टू फोर ज़ा एट, अब फिर से जाएगा टू सेवनटीन से, अब सेवनटीन का अकेला ही जाएगा। तो अब देखिए यहाँ पे 2 कितनी टाइम्स आया, 2 मल्टीप्लाई 2 मल्टीप्लाई 2 मल्टीप्लाई 17। तो यहाँ पे क्या बना, 2 की 2 कितनी बार है, 3 टाइम्स इंटू 17, ठीक है जी। तो एक मिनट, टू सेवन ज़ा फोर्टीन, वन गया एट ज़ा, टू थ्री ज़ा सिक्स, सॉरी यहाँ पे थर्टी नाइन, थर्टी नाइन आए, आएगा, ये थोड़ी सी मिस्टेक है, 9 आएगा यहाँ पे, ठीक है जी। अब ये तो फिर जाएगा 3 से, तो 3 आएगा, यहाँ पे आएगा 13 और यहाँ पे 13, तो यहाँ पे 3 आएगा और यहाँ पे आएगा 13। तब आप इसको किस तरीके से करेंगे, 2 का whole square into 3 multiply 13, तो ये इस तरीके से आपका बना। अब वैसे ही आपका, अ, 3825 का बनेगा और वैसे ही आपका 5005 का बनेगा। और जैसे कि आपका फिफ्थ क्वेश्चन है, अब ये क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क है जो आपको खुद करने ही होंगे। जैसे कि थर्ड आपका है थर्ड आपका है थ्री एट टू फाइव को, ये आपने खुद करना है। और फोर्थ है जो आपको फाइव ज़ीरो ज़ीरो फाइव, ये भी आप लोगों को खुद करना ही होगा। मैं आपको करवाऊंगा सिर्फ आपका ये सिक्स्थ क्वेश्चन, फिफ्थ क्वेश्चन आपका, ये फिफ्थ क्वेश्चन आपके एग्जाम में बहुत बार पूछा गया और एक सीरीज़ को ये एक बार आ चुका है। किसी टाइम ये क्वेश्चन आपसे एक बार पेपर में पूछा गया है hpboard में। कई बार एक ऐसी सीरीज़ आपके एग्जाम में आ जाती है जो बहुत ज़्यादा टफ होती है, तो उसको बचने के लिए ऐसे पॉइंट को आप लोग नोट करते रहिए। अब ये क्वेश्चन है, इसको आपको अगर करना है एलसीएम के थ्रू तब आपको थोड़ी सी दिक्कत होगी, आप केवल इसको थोड़ा सा याद करके भी जा सकते हैं। इस क्वेश्चन में आपको ये पहले पता है किस चीज़ से जाएगा, मैंने रखा है इसको याद, आ, इसका पहले ये जाएगा सेवनटीन से जाएगा, याद रखना ये सेवनटीन से जाएगा, तो ये आएगा, देखिए यहाँ पे सेवनटीन जाएगा फोर थर्टी सेवन, हाँ सेवनटीन से जाएगा ये फोर थर्टी सेवन से सेवनटीन, फिर ये जाएगा नाइनटीन से ट्वेंटी थ्री मल्टीप्लाई ट्वेंटी थ्री। इस क्वेश्चन को अगर आप लोग कर भी सकते हैं खुद, लेकिन मैं आपसे यही कहना चाहूँगा आपसे ये चीज़ नहीं पूछी जाएगी, ये चीज़ आप इस इन चीज़ों को सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन आपसे केवल एक मार्क्स का ही वहाँ से पूछा जाएगा कि प्राइम फैक्टर निकालो। तब आप इस क्वेश्चन को प्लीज़ याद करके ही चले जाइएगा ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो। आप याद रखिएगा ये सेवनटीन से जाता है एक बार, नाइनटीन से जाता है एक बार, ये ट्वेंटी थ्री से जाता है। इस चीज़ को रखेंगे आप, आपका ये क्वेश्चन हो जाएगा और ये मैक्सिमम टाइम कई बार पूछ लिया जाता है एग्जाम में, ठीक है जी। तो यहाँ पे आपका क्वेश्चन नंबर वन के सभी पार्ट कंप्लीट हो गए और ये आपका अपना काम है इनको करना। तो यहाँ पे मैं ये आपको इसकी पीडीएफ कॉपी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, जहाँ से आप डाउनलोड करके पहले या आप उसको डाउनलोड कर लीजिए, अगर आपके पास दो मोबाइल है तो साथ में देखते रहिएगा, ठीक है जी। अब यहाँ पे आएगा आपका क्वेश्चन नंबर सेकंड और मैं यहाँ पे पेज नंबर डाल देता हूँ, आपका पेज नंबर है इलेवन, याद रखिएगा ये है आपका पेज नंबर इलेवन, ठीक है जी। अब इलेवंथ है आपका सेकंड क्वेश्चन है, यहाँ पे पूछा है find the LCM and HCF of the following pairs of integer, verify LCM multiply HCF product of two numbers, ठीक है जी। अब यहाँ पे एलसीएम एंड एचसीएफ पूछा है इन्होंने और उन-, इन्होंने यही कहा है कि जब हम एलसीएम को मल्टीप्लाई करेंगे एचसीएफ से तो प्रोडक्ट आएगा दो नंबर का जो आपको गिवन दिए हुए हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करते हैं। ये है आपका फर्स्ट क्वेश्चन twenty six and ninety one, ये आपका है फर्स्ट क्वेश्चन। तो अब इसको हम लोग कैसे करेंगे, ये है आपका फर्स्ट क्वेश्चन। पहले आप लोगों को पता है एलसीएम कैसे निकालते हैं, ठीक है जी। तो अब एलसीएम का सिस्टम क्या होता है निकालने का, ट्वेंटी सिक्स का एलसीएम निकालिए आप। पहले हम एलसीएम ट्वेंटी सिक्स का एलसीएम आप इस तरीके से निकालेंगे, टू थर्टीन थर्टीन वन जा, इस तरीके से आप लोग एलसीएम को निकाल लेंगे।
और फिर निकालेंगे आप 91 का। 91 किस चीज़ से जाता है हमेशा याद रखिएगा, 91 सेवन से जा सकता है, सेवन वन जा सेवन, हाँ जी सेवन से जा सकता है, सेवन वन जा सेवन, टू गए तो सेवन थ्री जा और थर्टी वन जा। ठीक है जी, तो ये आपका यहाँ पे आ गया। अब अब एलसीएम में आप लोगों को पता है कि एलसीएम में कॉमन चीज़ केवल एक टाइम ही हम लोग लेते हैं। ये दो नंबर है तो एलसीएम वाली चीज़ आपको केवल अगर दो डिजिटों की बोले हैं कभी भी आपको निकालने के लिए, तब आप जो कॉमन डिजिट है उसको नहीं लिखते हैं। जैसे कि अब यहाँ पे कॉमन चीज़ क्या है इनमें, थर्टीन थर्टीन, इसमें भी थर्टीन है, इसमें भी थर्टीन है, तो आप टू लिखेंगे, मल्टीप्लाई सेवन लिखेंगे, मल्टीप्लाई थर्टीन लिखेंगे, लेकिन टू टाइम्स नहीं लिखेंगे बिकॉज थर्टीन इन दोनों में कॉमन है। अब टू सेवन जा फोर्टीन, फोर्टीन मल्टीप्लाई आप करेंगे थर्टीन। अब फोर्टीन को आप लोगों ने मल्टीप्लाई किया थर्टीन के साथ, ये रफ वर्क है, इसको याद रखिएगा। ट्वेल्व वन थ्री वन थ्री फोर और यहाँ पे फोर, यहाँ पे वन, टू एट वन, ये आपका आ गया वन एटी टू। तो यहाँ से आप लोगों को आपने एक अपना एक पड़ाव कंप्लीट कर लिया, तीन मार्क्स का ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपसे। ठीक है जी, अब आपका मेन पर्पस बनता है एच सी एफ निकालने का। एच सी एफ आप लोग सीरियल वाइज करेंगे, मैं तो केवल यहाँ पे आपको बता रहा हूँ। अब यहाँ पे एच सी एफ निकालेंगे। एच सी एफ देखिए, अब एच सी एफ इसलिए निकलता है ट्वेंटी सिक्स का, ये आपने क्या निकाला टू मल्टीप्लाई थर्टीन, और नाइन्टी वन का आपने ले निकाला सेवन मल्टीप्लाई थर्टीन। तो अब आपने देखना है एच सी एफ देखता है कॉमन चीज़, सिर्फ कॉमन चीज़, सिर्फ ये कॉमन चीज़ को लेता है ट्वेंटी सिक्स और नाइन्टी वन में। तो कॉमन चीज़ इसमें क्या आई, जो आपको अभी ब्लैक पेन से मैं दिखा रहा हूँ, this is the common. So इस, इसका जो एच सी एफ होगा वो आपका निकला थर्टीन्थ। अब क्वेश्चन को अगर आपने बुक खोली होगी तो बुक्स में क्या लिखा है आपके सामने, बुक्स का ये बुक का ही ये फॉर्मूला है, एलसीएम मल्टीप्लाई एचसीएफ किसके बराबर है। देखना आपकी बुक्स में है ये formula, product of two number. जो आपका प्रोडक्ट, प्रोडक्ट का मतलब होता है मल्टीप्लाई टू नंबर्स। ठीक है जी, hpboard का ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ तक मैंने इसको एज इट इज लगा दिया, प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर्स पूछा गया है। अब एलसीएम आपने निकाल दिया, एलसीएम कितना निकाला आपने 182, मल्टीप्लाई एचसीएफ कितना निकाला आपने, अभी ये देखिए 13। Product of two number, product of two number means आपका ये गिवन क्वेश्चन 26 मल्टीप्लाई 91। पहले मैं क्या करता हूँ, 26 को मल्टीप्लाई करूंगा 91 से, तो एज इट इज टू सिक्स रहेगा, मल्टीप्लाई नाइन सिक्स जा fifty four, eighteen, eighteen plus five twenty three. तो आपके पास ये इस तरीके से आई two three double six, two three, ये साइड आपकी आएगी टू थ्री डबल सिक्स आ गई। अब 182 को आप लोगों ने मल्टीप्लाई करना है, तो मैं थोड़ा सा ऊपर कर लेता हूँ ताकि आपको दिक्कत ना हो। अब यहाँ पे 182, ये देखिए 182 को आपने मल्टीप्लाई करना है 13 के साथ, थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री एट ज़ा ट्वेंटी फोर, टू है, थ्री वन ज़ा three five, multiply two eight one six six eight four twelve thirteen one two three six. तब आपका ये बिल्कुल क्वेश्चन बिल्कुल सही है। यहाँ तक आपने केवल इनको बताना है।
कि आपका ये क्वेश्चन बराबर है। तो यहाँ पे आप लिखेंगे these number are equal and satisfy all the condition. तो ये आप लोगों का फर्स्ट क्वेश्चन हो गया। ऐसा कि तो अब आपका जैसे कि यहाँ पे सेकंड क्वेश्चन है, मतलब क्वेश्चन नंबर टू का सेकंड पार्ट। तो अब मैंने आपको जो प्रीवियस क्वेश्चन में बोला कि आपने पहले क्या फाइंड करना, एलसीएम करना फाइंड। अब देखिए जी यहाँ पे आपने एलसीएम कर लिया फाइंड, ठीक है जी। एलसीएम इज इक्वल टू, किसी को किसी भी प्रकार के डाउट्स होंगे तो नीचे लिंक है गूगल क्लासरूम का, उसको ज्वाइन कर लीजिए, अपने डाउट्स वहाँ पे लिखिए, आपके एक हफ्ते के अंदर उन सॉल्यूशन उसका हल निकाल दिया जाएगा। तो अब यहाँ पे देखिए एलसीएम है आपका, एलसीएम पहले 510 का निकालना, तो अब निकालेंगे टू टू जा फोर, तो वन गया आगे, टू फाइव जा टेन, फिर इलेवन में से टेन और या फाइव, तो अब ये थ्री से जा सकता है, थ्री एट जा ट्वेंटी फोर, फिर वन गया, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, अब तो नहीं जाएगा तो अब फाइव का यूज़ करना पड़ेगा, फाइव वन जा फाइव, थ्री गए सेवन, तो एज इट इज़ सेवनटीन वन, यहाँ पे आपका रिमाइंडर वन आ गया, ठीक है जी। तो थोड़ी सी दिक्कत थी कैमरे में, आपको दिखाई नहीं दिया होगा, तो आप प्लीज़ देखिएगा। अब यहाँ पे आया 92 का, 92 का हमने कैसे निकालना, पहले आएगा टू फोर जा एट, वन गया, टू सिक्स जा ट्वेल्व, वैसे ही टू टू जा फोर, जीरो सिक्स है मतलब टू थ्री जा, सॉरी टू टू जा फोर, टू थ्री जा सिक्स। अब ट्वेंटी थ्री का एज इट इज़ ट्वेंटी थ्री से ही जाएगा। आप पहले ही आप लोगों को पीछे बता दिया गया। अब यहाँ पे है एलसीएम इज 510 कॉमा 92, क्या निकलेगा, पहले बोला है कॉमन क्या है यहाँ पे, टू क्या है, वन टाइम है, तो एक बार कॉमन है तो एक बार ही लिखा जाएगा, ठीक है जी। मैं आपको दूसरे तरीके से बता देता हूँ। पहले क्या करना आपने 510 लेना, उसका लिखना two multiply three multiply five multiply seventeen. कई कंफ्यूज हो जाते हैं कि टू का होल स्क्वायर कैसे आया, तो अब वही चीज़ आपको बताई जा रही है, two multiply two multiply twenty three. अब देखिए टू यहाँ पे कितना है, दोनों में कॉमन है, तो ये as it is one times आप लिखेंगे, लेकिन जो दूसरा टू है वो ना ऊपर है लेकिन नीचे है, तो उसको एक और बार फिर से लिखा जाता है। तभी आपकी जब आप मल्होत्रा बुक डिपोट जो होती है जेएमडी, जिस चीज़ को देखते हैं तो वहाँ पे आप लोग कंफ्यूज होते हैं, तो ठीक है, इस चीज़ पे कंफ्यूज मत होना। तो यहाँ पे आया थ्री मल्टीप्लाई टू, टू नहीं आएगा, टू मैंने लिख लिया है, तो ट्वेंटी थ्री आ जाएगा, फाइव आ जाएगा, मल्टीप्लाई सेवनटीन आ जाएगा। तो इसको जब आप लोग सॉल्व करेंगे, ये सॉल्व करना मैं तो सिर्फ कैलकुलेटर का यूज़ कर रहा हूँ, तो उससे मैंने जब इसका निकाला तो टू थ्री फोर सिक्स जीरो आया। अब एच सी एफ भी आप लोगों का ऐसे निकल जाएगा। एच सी एफ क्या चीज़ देखता है आपकी कॉमन चीज़ कि कॉमन क्या है इन दोनों में से, तो एच सी एफ आपका कॉमन क्या है पूरे क्वेश्चन में five hundred ten comma ninety two में सिर्फ टू है, तो एच सी एफ भी आपका केवल टू आएगा। अब क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा गया है, ये आपका है होम, मैंने यहाँ पे लिख लिया। आप जब पीडीएफ डाउनलोड करेंगे या प्रिंट आउट निकालेंगे तब आपका खुद की जिम्मेवारी बनती है, इसको खुद कीजिए। आपसे पूछा गया है एलसीएम मल्टीप्लाई एचसीएफ, और जिसने गूगल क्लासरूम ज्वाइन किया है तो वो इसका स्क्रीनशॉट ज़रूर भेजिएगा अगर इसको सॉल्व किया होगा। तो प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर, अब प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर एक ये चीज़ होगी और एलसीएम आपने निकाल दिया, एचसीएफ, और आपका क्वेश्चन बिल्कुल सॉल्व। वैसे ही तरीके से आपको एक और होमवर्क है इटसेल्फ, इसका third part, third part, third part भी, थर्ड पार्ट में आपसे है थ्री थ्री सिक्स, खुद बिल्कुल एग्जैक्ट इसी तरह से वो क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। तो ठीक है, अब हम बढ़ते हैं आगे की ओर। तो आगे की ओर बढ़ने से पहले अगर आपको लेक्चर पसंद आ रहा है तो हम ऐसे लेक्चर आपको डेली ही देते रहेंगे अगर आपका रिस्पॉन्स आता है। तो अब ये क्वेश्चन है, मैं आपको बताता हूँ बुक खोल के। तो बुक्स में ये है question, find the LCM and HCF. आपने फाइंड करना है LCM and HCF following integer by applying prime factorization. Prime factorization method जो आपने अभी पीछे किया, मतलब सेम क्वेश्चन है एज इट इज, लेकिन इस बार आपके सामने थ्री डिजिट हो गई। कैसे आप देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थर्ड का, यहाँ पे पेज नंबर कौन सा है, ये इलेवन का ही है। अब है फर्स्ट क्वेश्चन जिसमें है ट्वेल्व, फिफ्टीन एंड ट्वेंटी वन। अब इस क्वेश्चन की बात की जाए, ये बोर्ड में कब कब आया है वो भी मैं आप लोगों को बताता हूँ। पहली बार ये आया है आपके दो हज़ार आठ में भी, नौ में भी, दस, बारह में भी आया है और सोलह में आया है, उसके बाद अठारह में भी आया है और उन्नीस में भी आया है। तो अब देखिए एग्जाम इतने आया है तो इसका बनता है कि यहाँ से आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है। हिमाचल प्रदेश बोर्ड की बात करता हूँ मैं सिर्फ, ठीक है जी। अब देखिए हिमाचल की यही बात आती है कि मैक्सिमम टाइम, मैनी टाइम आपको रिपीटेड क्वेश्चन ही पूछे जाएंगे, एक दो क्वेश्चन है जो आपको कहीं और से पूछा जा सकता है। तो अब ले पहला काम है एलसीएम कैसे फाइंड करें। एलसीएम के लिए मैंने बढ़िया पैटर्न बताया है, ट्वेल्व टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू थ्री जा सिक्स, लेकिन अब एक चीज़ देखिएगा फिफ्टीन, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, फाइव वन जा फाइव। अब ट्वेंटी वन है, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, सेवन वन जा। अब यहाँ पे आप लिखेंगे एक जगह ट्वेल्व, ट्वेल्व कैसे आया, two multiply two multiply three two. वैसे ही आपका फिफ्टीन कितना आया, थ्री मल्टीप्लाई फाइव, ये चीज़ आई आपकी कि नहीं। अब ट्वेंटी वन है आपका थ्री मल्टीप्लाई सेवन। मैंने आप लोगों को बताया कि एलसीएम आप लोगों ने कैसे फाइंड करना। देखिए अब दो तीनों डिजिट में है नहीं है, तो एज इट इज़ इसको हम लिखेंगे जब हम इसका एलसीएम निकालेंगे ट्वेल्व फिफ्टीन एंड ट्वेंटी वन, क्योंकि अब तीनों डिजिटों में देखना पड़ेगा कॉमन है। अब देखिए टू नहीं है तो टू, अब दूसरा टू भी नहीं है तो ये भी टू फिर से लिखना पड़ेगा, लेकिन थ्री, अब मैंने यहाँ पे रेड पेंसिल लगाया, थ्री हमारे इन तीनों में है तो थ्री सिर्फ एक बार ही लिखा जाएगा। तो यही मेन पर्पज है आप लोगों का सीखना, और ये क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। जब आप इसको करेंगे टू टू ज़ा फोर, फोर सॉरी फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व फाइव ज़ा सिक्सटी, तो ये आया फोर ट्वेंटी। अब आप लोगों का काम बनता है एच सी एफ का। पॉज कीजिएगा ज़रूर वीडियो को और बताइएगा क्या आपका एच सी एफ सही है या गलत है। तो एचसीएफ इसका क्या आया? थ्री, जिसने थ्री निकाला है उसका सही है, क्योंकि एचसीएफ में कॉमन चीज ही देखी जाती है। तो ये क्वेश्चन आपने केवल यहीं तक करना है। अगर जिसने क्वेश्चन नंबर टू अच्छे से समझा होगा तो ये जरूर। अब इसका जो सेकंड पार्ट है वो भी आपके लिए मैं बताऊं होमवर्क है, क्योंकि बिल्कुल इजी है, इसी तरीके से वो क्वेश्चन होगा। ये देखिए सेकंड और थर्ड होमवर्क है, बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, ठीक है जी। और थर्ड क्वेश्चन एंड ट्वेंटी फाइव, ये आपका होमवर्क है इटसेल्फ, ज़रूर आप लोग इसको खुद ट्राई कीजिए। अब जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो कई बार आपसे एग्जाम में पूछा जा चुका है, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में, और इस क्वेश्चन को ज़रूर आप कीजिएगा। एक आपका एग्जाम्पल होगा, मैं आपको एग्जाम्पल भी करवाऊंगा किसी एक सीरीज को। ये क्वेश्चन आया जो अभी करवाने जा रहा हूँ मैं, ये है आपका गिवन दैट एचसीएफ। यहाँ पे इस क्वेश्चन को हम कर लेते हैं थोड़ा सा पेज को ऊपर। अब इस क्वेश्चन को ज़रूर आप लोग ट्राई ज़रूर कीजिएगा, ये आपके एग्जाम में आ सकता है। एक एग्जाम्पल है ऐसा मेरे आइडिया से जो आपसे एग्जाम में पूछा जाता है। यहाँ पे इन्होंने पूछ लिया है गिवन दैट, इन्होंने पूछा है गिवन दैट जो आपका एच सी एफ है वो है three zero six comma six fifty seven is equal to nine. ये क्वेश्चन है फाइंड एलसीएम। अब आपको एलसीएम फाइंड करना है, बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, कोई कंफ्यूज होने की बात नहीं है। मतलब इसका मतलब है कि एचसीएफ आपको three zero six and six fifty seven का नाइन दिया गया है, आपको एलसीएम इसका ज्ञात करना है कि एलसीएम आपने इसका फाइंड करना है। तो कैसे आप लोग इसको करेंगे? पहला पर्पस वही है कि एलसीएम कैसे निकालते हैं। ये आप लोग छोटी कक्षाओं से सीख के आए हैं। थ्री जीरो सिक्स टू वन जा सिक्स वन टू हज़ार टेन और थ्री वन फिफ्टी थ्री किसी से थ्री से जा सकता है। कैसे? थ्री फाइव जा फिफ्टीन, थ्री वन जा थ्री। आप ये तो सिर्फ सेवनटीन के टेबल में ही आता है, तो सेवनटीन ये आया सेवनटीन, यहाँ तक कर लिया। अब वैसे ही आप लोग सिक्स फिफ्टी सेवन का करेंगे। सिक्स फिफ्टी सेवन है तो टू के टेबल में नहीं जाएगा, थ्री में जा सकता है, देख सकते हैं हम जा सकता है। थ्री टू जा सिक्स, थ्री वन जा थ्री, टू गया नाइन, तो दो सौ उन्नीस है। अब जा सकता है फिर से थ्री से जा सकता है, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, थ्री थ्री जा नाइन, अब नहीं जा सकता ये। अब seventy three as it is. अब आपने फाइंड करना है इसका एलसीएम क्या है। हमारे पास एचसीएफ दिया हुआ है, इस चीज़ का एचसीएफ दिया हुआ है और हमारे पास एलसीएम नहीं दिया हुआ है। तब आप लोगों को एक फार्मूला दिखाया, आप लोगों ने अगर नोट किया होगा जो इस क्वेश्चन में था, देखना जी इस क्वेश्चन का ये फार्मूला, फिर ये मैक्सिमम कंफ्यूज होते हैं ये फार्मूला। अभी आपको एक फार्मूला बताया गया क्वेश्चन नंबर टू में आपके, उसमें बताया गया आपको कि एलसीएम को जब हम मल्टीप्लाई करेंगे एचसीएफ के साथ, जो होता है वो होता है प्रोडक्ट ऑफ कितने नंबर का? टू नंबर का। तो दो नंबर हमारे पास है, तीन सौ छः आठ छः सौ सतुंजा। तो अब यहाँ पे एलसीएम लिखेंगे तो एलसीएम हमने किसका फाइंड करना है, 306 एंड 657 का। अगर इस स्टेप को अगर आप लोग करेंगे तो आपको दिक्कत होगी, आपने सिर्फ एज इट इज इसका ये फार्मूला लगा लेना, ठीक है जी। मल्टीप्लाई एचसीएफ, एचसीएफ दिया है कितना, नाइन, नाइन ही आएगा क्योंकि वो कॉमन चीज़ को ही लेता है। तो कॉमन चीज़ यहाँ पे टू टाइम्स है, इस बार याद रखना कॉमन चीज़ टू टाइम्स है, दिया हुआ है। प्रोडक्ट कितना आया, 306 मल्टीप्लाई 657। तो ये आप क्रॉस मल्टीप्लिकेशन का काम है, कोई दिक्कत का काम नहीं है, फार्मूला आपको बता दिया गया है। तो अब 306 मल्टीप्लाई 657, और ये एग्जाम में काफ़ी टाइम्स पूछा गया है, अपॉन नाइन, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री वन जा थ्री, जीरो, थ्री टू जा सिक्स। अब ये जा सकता है थ्री टू जा सिक्स, थ्री वन जा थ्री और टू बचा है इधर। तो आपने करना है जब 102 को मल्टीप्लाई 219 के साथ, 219 के साथ जो आपका रिजल्ट आएगा वो इसका आंसर होगा। और ये क्वेश्चन हमेशा एग्जाम में आता है। मैं एग्जांपल देख लेता हूँ कि इस टाइप का कोई एग्जांपल मिल जाता है। इस टाइप का तो एग्जाम्पल नहीं है, लेकिन ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है एग्जाम में, ठीक है जी। एग्जाम्पल आप लोग खुद भी ट्राई कर सकते हैं क्योंकि बिल्कुल एज इट इज़ है कि अगर आपको ये समझ आ गया है तरीके से तब आप लोग एग्जाम्पल कर सकते हैं। लेकिन इसका आपको जो आंसर है वो मैं बुक के पीछे से बता देता हूँ। हाँ, वो है आपका 22338। जब आप करेंगे बिल्कुल आंसर है, कैलकुलेशन सही है आपका, मल्टीप्लाई करके देखिएगा क्या इसका यही आंसर है, अगर है तब आपका क्वेश्चन सही है। तो एक्सरसाइज आपकी 1.2 भी कंप्लीट होते हुए himachal प्रदेश board से, और बाकी जो क्वेश्चन है वो आपके himachal प्रदेश board से जैसे कि सिलेबस से आउट आए, मतलब ये क्वेश्चन मैक्स कभी भी नहीं पूछे जाते, सीबीएसई में पूछे जाते हैं, लेकिन himachal प्रदेश जैसे कि स्टेट board से कोई भी है तो उनके लिए ऐसे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट रहते हैं। तो अलविदा दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में 1.3 के साथ।